आधी रात को भी बुर्का पहन के हम लोग बाहर निकलते हैं तो कोई माई का लाल हम लोग को छेड़ नहीं सकता। लेकिन यही सपा सरकार थी, हर जगह जगह नुक्कड़ गली पे गुंडे बदमाश बैठे रहते थे, अब कोई बोल नहीं सकता था, उनकी पुलिस भी थी। लेकिन आज हर थानों पे मिशन शक्ति बनाई गई है। एक कॉल होगा तुरंत वहाँ के जितने लफंगे लड़के होते हैं सब गायब। सारे माफिया ही तो जैसे चूहा बिल में घुस जाता है, सारे माफिया दबे घुसे बैठे हैं। अभी आने दीजिए दोबारा इनके सरकार, जो बचे कुचे भी साफ हो जाएंगे। यहाँ तक कि मुझे भी धमकी मिलती थी, कुछ सफा सफाई गुंडे थे जो मुझे भी धमकी देते थे। मैंने कहा जो करते बने कर लो,
Yogi सरकार में कोई घबराने की बात।
कोई घबराने की बात नहीं। देखिए, एक सन्यासी से अच्छा राजा हो ही नहीं सकता कोई, जो कि जनता को लेके चलता है, ना कि परिवारवाद करता है, ठीक है। और रही बात लॉकडाउन की, तो पूरे हिंदुस्तान में आप उठा के देख लीजिए, चाहे Modi जी चाहे Yogi जी, जहाँ गरीब भुखमरी जनता थी उसके घर में चाहे सूखा राशन हो चाहे बना राशन हो, और यहाँ तक कि कोटेदारों को यहाँ तक कि मार्च तक का समय भी दिया कि इनको बांटिए, उनकी भुखमरी को पूरा पूरा मतलब फ़ायदा दिया कि ये लाचार ना हो, इनको किसी प्रकार की मांगने की नौबत ना हो। और रही बात हमारे वर्षों से चली आई कुप्रथा जो तलाक जैसी थी, आज हमारी दयनीय स्थिति सुधरी, हमारे लोगों में बदलाव आया। हम इस बिल के लिए इतना खुश हुए कि हमें आज़ादी महसूस हुई। आज हमें हमारी ज़िंदगी देख लीजिए सुकून की है।
मैम, जिस तरीके के आरोप लगाए जाते हैं कि भेदभाव किया जाता है, आपको लगता है कि ये जो मदद दी गई थी और पहले जो योजनाओं में ऐसा कोई भेदभाव हुआ है इस सरकार द्वारा?
ऐसा कुछ नहीं है। लोगों को आप जानते हैं कि मुसलमानों को हमेशा से वोट बैंक की राजनीति समझते आ रहे हैं। सत्तर सालों में जो Yogi जी करके दिया है किसी ने नहीं किया होगा। बिना भेदभाव के वैक्सीनेशन हो, चाहे आयुष्मान कार्ड हो, चाहे आपका उज्ज्वला योजना हो, सुमंगल योजना हो, उज्ज्वला गैस हो, आवास हो, शौचालय, एनी मतलब जितनी भी आपकी योजनाएं हैं, चाहे केंद्र द्वारा चाहे राज्य द्वारा, सभी सरकार बिना भेदभाव के हमारे मुस्लिमों समाज को इसका फ़ायदा हुआ।
आपने वोट बैंक की बात करी, जिस प्रकार से कुछ नेता और कुछ पार्टियां मुस्लिम को मुस्लिमों को वोट बैंक समझ जाते हैं, जिस प्रकार से वो जिन्ना का नाम लेने लग गए, चुनाव आते ही जिन्ना का नाम लिया जा रहा है, तो आपको लगता है ये क्या इस देश में, हिंदुस्तान में जिन्ना का नाम लेके मुस्लिम महिला या मुस्लिम लोग उनको वोट देंगे?
देखिए, आप जानते होंगे कि हिंदुस्तान में 25 परसेंट मुसलमान हैं, वो भी सबसे ज़्यादा कौन अशिक्षित है?
ऐसे जो सोच रखते हैं।
मुस्लिम। सबसे ज़्यादा कौन पीड़ित है? मुस्लिम। इसको ऊंचे उठाने के बारे में सोचिए ना। अगर माननीय Yogi जी ने हमारे मदरसों में आधुनिक शिक्षा की व्यवस्था की, एक हाथ में कुरान शरीफ, दूसरे हाथ में इन्होंने लैपटॉप दिया, कंप्यूटर दिया, तो क्या बुरा किया? आज हमारे बच्चों को ऊंचे स्तर पर उठाना चाह रहे हैं, हर चीज़ की योजनाओं का लाभ दे रहे हैं, तो भी ये बुरे हैं। क्या किया? बिना भेदभाव भाव के आपको वैक्सीनेशन लगाया।
ये Akhleah Yadav को जिन्ना क्यों याद आ गई इस इलेक्शन में?
वो उनको इलेक्शन की ये जब करीब इलेक्शन का मौका होता है तो उनको नए नए लोगों को याद आते हैं, ओवैसी याद आते हैं, जिन्ना याद आते हैं। ये लोग उन लोग की शुरू से ही मुसलमानों को खौफ करके या उनको बहका के गुमराह करने की आदत है। लेकिन आज हमारी मुस्लिम बहनों की, भाइयों की सबकी आँख खुल चुकी है, जो सही है। आज हमारी शिक्षा सुरक्षा पे महिलाएँ सुरक्षित हैं, ये सबको देखते हुए माननीय Yogi जी को हम दोबारा लाएंगे।
मैम आपका नाम?
मेरा नाम सुबी यास्मीन है।
मैम किस तरीके से देखते हैं इस पाँच साल Yogi सरकार का जो परफॉर्मेंस रहा है?
देखा जाए तो बहुत ठीक है, लेकिन कुछ ऐसी राजनीतिक ऐसी हैं जो मतलब इन लोग बातों को मतलब कि खुलकर आने नहीं देती हैं, और जो समझते हैं वो समझते हैं, जिसके हक में हो रहा है वो समझ ही रहे हैं कि ये अच्छा है, अच्छा हो रहा है। और ये रह गई ये जिन्ना की बात, तो जिन्ना की बात भी फिजूल है। कभी ना हम हमारे बाप दादाओं ने कभी जिम्मा जिन्ना का जिक्र किया, और ना हम लोगों का उससे कि हमारा हिंदुस्तान है, हम लोग यहाँ के वासी, हम लोग यहाँ के रहने वाले, हम जिन्ना के क्यों बात करेंगे भाई? हम तो पाकिस्तान रहते ना।
जिन्ना है कौन? जिन्ने को हम लोग जानते ही नहीं तो जिन्ना है कौन?
ये हमारा हिंदुस्तान है, हम अपने हिंदुस्तान में हैं।
हम हिंदुस्तान में रहते हैं, हम हिंदुस्तान के मुसलमान हैं, हम हिंदुस्तान के राजनीति करेंगे कि उनके हम जिन्ना उन्ना को जानेंगे।
नहीं, राजनीति की बात दूर है, अरे हम जिन्ना को नहीं जानते भाई, वो पाकिस्तान ही हमारा हिंदुस्तान है, हमारे यहाँ के प्राइम मिनिस्टर है, आप हमसे पूछिए। आप ये तो बेफजूल की बात वो निकाल रहे हैं।
और एक और और एक मुस्लिम हिंदुस्तानी कभी जिन्ना वगैरह की बात नहीं करेगा, क्योंकि ये आप मुस्लिम हिंदुस्तान ऐसे मतलब जो हमारे मुस्लिम हिंदुस्तान में रह रहे हैं उनको बिना भेदभाव के हर चीज़ का फ़ायदा हो रहा है। यहाँ तक कि आप धार्मिक, क्या आपको एक मैटर उठा के देख लीजिए, क्या चीन की तरह आपके बुर्का पे बैंड है या नमाज पे बैंड है? किस चीज़ पे बैंड किया इन्होंने? खुल के जीने का मौका दिया। बच्चे हर हिंदू स्कूल में पढ़ रहे हैं, हमारे मुस्लिम बच्चे बिना भेदभाव के आरटीई के तहत उनका एडमिशन हो रहा है। क्या बिना, क्या उसमें कोई शंका है? क्या आप हिंदुस्तान में आपको किसी चीज़ के लिए रोका गया है?
मैम कुछ इस तरह के आरोप लगाए जाते हैं कि अल्पसंख्यकों के साथ भेदभाव किया जाता है, जैसे कि और भी योजनाएं हैं, तो आपको लगता है कि इन चीज़ों को लेकर आप समझते हैं कि ऐसे कोई भेदभाव होता है?
नहीं, योजनाएं तो सारी आती हैं, योजनाएं तो सारी आती हैं, हाँ, लेकिन पहुंचने में थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं,
ये तो है सरकार हमारा अच्छा काम कर रही
सिर्फ हिंदू समाज का फेवर करने की, हिंदू समाज को आगे बढ़ाने की जो आरोप लगाए जाते हैं, इस पर क्या बोलती हैं?
है। नहीं नहीं, इससे।
ऐसा कुछ नहीं। बिना भेदभाव के हम लोग को सारे योजनाओं का लाभ मिला। आयुष्मान कार्ड से देखिए बच्चियों की कितनी बच्चियों की मैंने हेल्प किया है, उनका आयुष्मान कार्ड वो धन्य, मतलब Modi जी का बार बार धन्यवाद करती हैं कि आज वो उन्होंने आयुष्मान कार्ड पाँच लाख तक का बीमा हमें करवाया ताकि हम उससे अपना इलाज करा रहे हैं। चलिए मैं ऐसे कैसे दिखाती हूँ रोज़ आपको।
कि आयुष्मान कार्ड जो इन लोगों को मिला है, क्या है? उज्ज्वला योजना, जिनके घर में चूल्हा नहीं था उनको दो हेले का चूल्हा, टंकी सब मिली, क्यों? बिना भेदभाव के नहीं मिली कि उन्होंने भेदभाव किया?
ये हैदराबाद से आए हैं ओवैसी जी, वो कह रहे हैं कि इस बार उत्तर प्रदेश इलेक्शन में वो शाहीन बाग बनाएंगे अगर सी एन आर सी वापस नहीं हुआ। अब क्या सोचती है कि ये शाहीन बाग बनाने की धमकी जो दे रहे हैं इसको कैसे देखें? देखते?
देखिए, शाहीन बाग वाली जो बा, बात है ये बेफजूल है। कोई भी अगर आप देखिए उनकी उनकी सोच जो है बहुत गंदी है।
ये उनकी सोच दूर अंदेशी है, वो कुछ नहीं है।
आप देख रहे हैं, आप देख रहे हैं एनआरसी जैसा चीज़, आप उनको जो मुसलमानों को बरगला रहे, परेशान कर रहे हैं कि ये भगा दिया जाएगा, वैसा कुछ नहीं।
दूर अंदेशी है वो सिर्फ वो जान रहे कुछ होने वाला नहीं है।
जो घुसपैठ हैं, जो पाकिस्तानी हैं, बांग्लादेशी हैं, उनके लिए एनआरसी है, सीए आपके लिए नहीं है।
ये अफवाह फैलाई जा रही थी इससे पहले, उसको कैसे देखते हैं? अभी सी ए के लिए अफवाह फैलाई गई थी।
नहीं, ये अफवाह फैलाएं, लेकिन जो समझदार हैं, आप विद्या, आप एक मिनट, आप विद्यालय में जब एडमिशन्स लेते हैं तो क्या आपका रजिस्टर में नाम होता है कि नहीं होता है?
जो समझदार है वो समझेंगे, जो समझते हैं।
इसी तरह आपका भी हिंदुस्तान में नाम होगा, आपके बच्चे अच्छी शिक्षा लेंगे, आप भी मालूम चला कि हिंदुस्तान में रहने वाले निवासी हो। आप मुसलमान मुसलमान हिंदुस्तानियों के लिए कोई खतरा नहीं है, ये बाहरी घुसपैठ वालों के लिए सब खतरा है। लेकिन इन लोगों को समझ में नहीं आ रहा है। जो पढ़े लिखे मुसलमान हैं, शिक्षित हैं, वो इस चीज़ को जान रहे हैं, बाकी जो नहीं समझ में उनको बरगला रहे हैं, लेकिन वो भी समझ जाएंगे इन लोग की हरकत। वो वैसी ही है जो ये एक मुसलमान हिंदुस्तानी होते हुए भी शाहीन बाग का नाम ले रहे हैं, क्यों ले रहे हैं?
उत्तर प्रदेश की महिलाएं, उत्तर प्रदेश की मुस्लिम महिलाएं, मुस्लिम समाज ओवैसी को स्वीकार नहीं करेगा, उनके चुनावी वादों जुमलों पर विश्वास नहीं करेगा।
बिल्कुल नहीं, वो सिर्फ मुसलमानों से पैसा बटोर के ले जाएंगे और एक जैसे होता नहीं है कि राजनीति को धंधा बनाने वाली बात वही करेंगे। हम तो सेवा देते हैं।
आप क्या सोचते हैं मैम इस मुद्दे?
मैं भी इससे सहमत हूँ।
मैम, जिस तरीके से Akhleah Yadav जी ने एक के बाद एक बयान आ रहे हैं, अभी जो जेवर एयरपोर्ट खुला था और उससे पहले सीमांचल एक्सप्रेसवे बना है, पूर्वांचल एक्सप्रेसवे, तो उसको बोल रहे हैं कि ये लाल फीता काटने वाली सरकार है, बनाया तो हमने, इन्होंने सिर्फ लाल फीता काटा है। सारे जो जेवर एयरपोर्ट के लिए भी यही क्रेडिट ले रहे हैं, इसको कैसे देखते हैं?
क्यों बीच धारा में छोड़ दिया? बनाया तो पूरा तो करते हैं प्रोजेक्ट को, क्यों छोड़ दिया? ये आपने बनाया तो इन्होंने पूरा कर दिया प्रोजेक्ट को, किया तो कि आपके संस्कार में बस मामला अटका रह जाएगा। किसी को लैपटॉप नहीं मिला, किसी को साइकिल नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं मिला, बस कि आपने सिर्फ प्रोजेक्ट को अटकाया रखा। क्यों अटकाया भाई? आप उसको करिए, करके दिखाइए, तो भी आपको लोग पहचान बनेगी ना, आपकी पहचान क्यों बनेगी? मैंने क्या कहा, एक सन्यासी से अच्छा राजा कोई नहीं सकता, क्योंकि माननीय Modi ji, Yogi ji, ये भी हार्ड मांस के शरीर के बने हैं, उनको मालूम है कि हर धर्म में दैवी शक्ति होती है। वो मुसलमानों का क्यों बुरा चाहेंगे या क्या बुरा उन्होंने चाहा है? मैंने बार बार कहा कि चीन में जैसे बुर्का पे बैंड है, उन्होंने बुर्का पे बैंड किया, आपके किसी धार्मिक चीज़ों को रोक किया, तो आप क्यों डर रहे हो, क्यों उनको बुरा कह रहे हो?
मैम, जिस तरीके से प्रियंका गांधी जी उत्तर प्रदेश में दौरे पे दौरे कर रही हैं, वो महिलाओं के सशक्तिकरण, महिलाओं की सुरक्षा की बात कर रही हैं, तो ये जो चालीस परसेंट सीट रिजर्व करने की बात थी कि हम चालीस परसेंट सीट महिलाओं को देंगे, आपको क्या लगता है ये सिर्फ चुनावी जुमला है या इनमें कोई इस चीज़ में कुछ दम है?
देखिए, इन साढ़े चार सालों में माननीय Yogi जी की सरकार में आज शिक्षा या सुरक्षा, आधी रात को भी बुर्का पहन के हम लोग बाहर निकलते हैं तो कोई माई का लाल हम लोग को छेड़ नहीं सकता। लेकिन यही सपा सरकार थी, हर जगह जगह नुक्कड़ गली पे गुंडे बदमाश बैठे रहते थे, अब कोई बोल नहीं सकता था, उनकी पुलिस भी थी।
अच्छा।
लेकिन आज हर थानों पे मिशन शक्ति बनाई गई है। एक कॉल होगा तुरंत वहाँ के जितने लफंगे लड़के होते हैं सब गायब।
प्रियंका गांधी सिर्फ चुनावी जुमला बोल रही हैं ये जो चालीस
बस ये जो इनका जुमला ही है, जुमला ही तक रह जाएगा। आज जनता की आंखें खुल चुकी हैं, जो हमारे लाभार्थी हैं सब देख रहे हैं कि बिना भेदभाव के हमारा काम हुआ है और होता रहेगा।
आप क्या बोलेंगे मैम, प्रियंका गांधी यहाँ पर महिलाओं को सशक्तिकरण की बात कर रही हैं उत्तर प्रदेश की महिलाओं के लिए?
ये तो ये तो बहुत दूर की अभी बात है।
अच्छा।
मतलब अभी ऐसा कुछ नहीं है जैसा मतलब कहा जाता है वैसा अभी कुछ नहीं है।
आपको क्या लगता है Yogi सरकार जब से आई है उत्तर प्रदेश में गुंडागर्दी जो चला करता था, खासतौर से जो पूर्वांचल में थे बहुत बड़े बड़े गुंडा थे, उन पे कुछ रोक लगी है? कुछ महिलाओं को और जो भी आम नागरिक को जो एक तरीके का दंश झेलना पड़ता था इन, इनके राज का, उस, उसका उस पर कुछ रोक लगी है?
सारे माफियाई तो जैसे चूहा बिल में घुस जाता है, सारे माफिया दबे घुसे बैठे हैं। अभी आने दीजिए दोबारा इनके सरकार, जो बचे कुचे भी साफ हो जाएंगे। यहाँ तक कि मुझे भी धमकी मिलती थी, कुछ सफा सफाई गुंडे थे जो मुझे भी धमकी देते थे। मैंने कहा जो करते बने कर लो,
Yogi सरकार में कोई घबराने की बात?
कोई घबराने की बात नहीं, बिल्कुल।
Akhleah Yadav लगाते हैं आजम खान पे अन्याय किया जा रहा है, उनको जेल में डाला है, उनकी पत्नी को जेल में डाला है। जब उनकी सरकार थी तो आजम खान की भैंस चोरी होती थी तो पूरा अमला उनके पीछे लग जाता था। और जो उन्होंने यूनिवर्सिटी के लिए जो करप्शन किया है, जो जौहर यूनिवर्सिटी पे करप्शन किया है, उस मुद्दे पे वो अभी जेल में है। तो इसको कैसे देखती है, यह अन्याय किया जा रहा है या सरकार दे रहा है या जो कानूनी कार्रवाई है वो बिल्कुल फेयर है?
बिल्कुल, देखिए जो कानूनी चीज़ है वो उसके लिए तो स्वागत करना चाहिए। और रही भाई बात, आप आज़म खान को जी को ले ले लीजिए, उन्होंने कब्रिस्तान की चार दीवारी के लिए क्या किया? चार दीवारी आज भी बन नहीं पाई कब्रिस्तानों की। तो कुछ जो गलत हुए वो हुए, तो इसमें आप कानून के हस्तक्षेप कर ही नहीं सकते, जो गलत वो गलत रहेगा।
वक्फ बोर्ड की ज़मीन को हथियाने का आरोप लगा उनका कि वक्फ बोर्ड की ज़मीन को सस्ते कौड़ी के दामों पे उन्होंने हथिया लिया है, इसको कैसे देखती हैं?
आज भी तो कुछ लोग ऐसे हैं कि जो जहां माननीय Yogi सरकार को नहीं मालूम है वक्फ बोर्ड की ज़मीन, वो भी छिक रही है, वो भी सब सिस्टम खत्म ठीक हो जाएगा। ये गलत तो है ही। वक्फ बोर्ड की ज़मीन कैसे आप अवैध कब्जा कर लोगे, ये बताइए? जिसका हक है उसको ही ना चाहिए, तो इसके लिए तो बिल्कुल कदम उठेगा।
जैसे इलेक्शन आया है, बहुत सारे नेता यहाँ आ रहे हैं, आम आदमी पार्टी के संजय सिंह आ रहे हैं और भी बाहर बाहर के नेता आ रहे हैं, राहुल गांधी आए हैं, उनकी बहन भी घूम रही है। तो इस इलेक्शन के पिछले चार सालों में, पाँच सालों में एक भी बार देखने नहीं आते कि मुस्लिम महिलाओं, यहाँ की उत्तर प्रदेश की महिलाओं का क्या हाल है, पर इलेक्शन आते हैं उनको ये याद आ जाता है। कैसे देखते हैं इसको?
देखिए, हम हमने क्या कहा था, जो वर्षों से चली आई हमारी कुप्रथा थी, ट्रिपल तलाक जैसी, ये किसके किसके राज में दिखी? माननीय Yogi जी के राज में। सत्तर साल में और किसी ने नेता परिता ने हम लोग के बारे में नहीं सोचा कि हमारे आदमी किस तरह दूसरी शादी कर ले रहे हैं या कुछ कर ले रहे हैं। आज दूसरी शादी करके देखें, उनको अपने बच्चों का ख्याल आएगा, कानून का ख्याल आएगा। खुद बच्चों को आज समझ भी रहे हैं और खौफ भी बना है। तो ये हमारे हद, लोग हदीस शरीयत की बात करते हैं। हदीस शरीयत में हमारे Yogi जी ने तलाक देने को नहीं कहा, तलाक रोका है, तलाक वर्ल्ड को रोका है। आज केसेस कम हो गए। मेरे मेरे पास भी पहले बहुत तलाक के केस, लेकिन अब केसेस इतने ज़्यादा नहीं आते क्योंकि तत्काल सुनवाई, यदि ऐसे केस आते हैं तो तत्काल सुनवाई, क्योंकि उनको जी बिल्कुल बिल्कुल।
परिवारों को टूटने से बचाए मुस्लिम परिवार।
कितने परिवार आज देखिए सेफ हैं, टूटने से बच गए। बच्चे, उनके परिवार, उनके खुद वो लोग खुश हैं कि आज हमारा परिवार बच जा रहा है।
मैम, हम वाराणसी में बैठे हुए हैं, तेरह तारीख को Yogi आदित्यनाथ जी आ रहे हैं विश्वनाथ कॉरिडोर को उद्घाटन करने के लिए। मुस्लिम समाज किस तरीके से तैयार है इस चीज़ को?
बिल्कुल भव्य स्वागत उनका किया जाएगा, क्योंकि बनारस में एक ही चीज़ को लेकर थोड़ी चल रहे हैं, वो हर जगह जाएंगे अपना लेके लोगों को, और उसके लिए हम उनका भव्य स्वागत करें।
आपको लगता है कि इस विश्वनाथ कॉरिडोर से मुस्लिम जो समाज है यहाँ वाराणसी का, उनको भी फ़ायदा होगा?
बिल्कुल होगा जी, बिल्कुल।
टूरिज्म के थ्रू।
टूरिज्म जो आते हैं, जो यहाँ पे इधर भटकते हैं, उनको भटकना नहीं पड़ेगा, ये तो है ही है।
अच्छा मैम, जिस तरीके से राम मंदिर पर इस देश में राजनीति चलती आई है, अभी राम मंदिर का उद्घाटन हुआ था, बन, भव्य राम मंदिर बन रहे हैं, तो जो ये बरगलाया जाता था कि ये हो जाएगा वो हो जाएगा, मुस्लिम समाज विरोध कर देगा, सबने अच्छाई से शांति से इसको एक्सेप्ट करा है, इसको कैसे देखती हैं आप? ये जो जो डर बनाया जाता था,
सबने कानून का पालन किया है।
स्वागत किया।
ये जो डर बनाया जाता था उस वो उसको कैसे देखते हैं, विपक्ष द्वारा जो डर बनाया जाता था?
अभी आप देख रहे हैं कृषि कानून जो माननीय Yogi जी Yogi जी ने लिया है, Modi जी ने, ये किसानों के हित के लिए, तो हमने स्वागत किया। इसी तरह हमने कोई भी कानून आया है, हम लोग ने, मुसलमानों ने हिंदुस्तान में उसका स्वागत किया है, तो इस तरह करते आएंगे, कोई बात नहीं है।